नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। Impeachment यानी महाभियोग, मुल्कों के राष्ट्रपति के बर्खास्तगी से जुड़ी यह प्रक्रिया जब भी सुनाई देती है तो एक तरह की खलबली मचा देती है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर भी महाभियोग की प्रक्रिया के लिए इंक्वायरी शुरू कर दी गई है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार अब्दुल रहमान। तो अब्दुल, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप पर महाभियोग की प्रक्रिया के लिए जो इंक्वायरी शुरू की गई है, तो इंक्वायरी किस बात के लिए, वो चार्जेज क्या हैं जो कहा जा रहा है कि डेमोक्रेट्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं उनके लिए स्मीयर कैंपेनिंग कर रहे हैं, इस वजह से ये चल रहा है?
जो चार्जेस हैं, जो अभी तक जो मीडिया में जो रिपोर्ट है, वो बेसिक चार्ज ये है कि ट्रंप ने यूक्रेन के राष्ट्रपति, जो नए इलेक्टेड राष्ट्रपति हैं, उनको जुलाई में फ़ोन किया जेलेंस्की को और ये कहा कि आप जो है जो बाइडेन और उनके परिवार के ऊपर इंक्वायरी शुरू कीजिए करप्शन से करप्शन से रिलेटेड।
Joe Biden यानी कि डेमोक्रेटिक पार्टी के,
जो डेमोक्रेटिक पार्टी के अभी फ्रंट रनर हैं कैंडिडेट्स बनने के 2020 के चुनाव में जो 2020 का जो चुनाव होगा उसमें वो डेमोक्रेटिक पार्टी के फ्रंट रनर हैं। उनके और उनके परिवार के खिलाफ इंक्वायरी शुरू कीजिए ताकि आप इसका मतलब समझ ही सकते हैं। इसका मतलब ये है कि आप यूएस में जो उनके चुनाव के कैंपेन के खिलाफ एक तरीके से आप उसका इस्तेमाल करेंगे उस इंक्वायरी का ताकि यहाँ की जनता को इन्फ्लुएंस किया जा सके, प्रभावित किया जा सके वोट्स को। तो ये एलिगेशन है, ये एलिगेशन, ये चार्जेस हैं। ये चार्जेस नैन्सी पेलोसी ने जो वहाँ पे हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो कि यूएस के कांग्रेस में जो निचला सदन है हमारे लोकसभा की तरह, वहाँ पे वो स्पीकर हैं। उन्होंने इन चार्जेस को लेकर वहाँ पे बाकायदा इंक्वायरी का कॉल दिया है, मैंने जांच की का कॉल दिया है। और इसको अगर ये जांच का कॉल हो जाएगा तो महाभियोग की प्रक्रिया, अगर ये जांच हो जाएगी पूरी, सॉरी, तो महाभियोग की प्रक्रिया शुरू होगी वहाँ पे।
पहले भी खबरों में हमने पढ़ा है कि डोनाल्ड ट्रंप खासकर अपने चुनाव के लिए विदेशी मुल्कों का साथ लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे भी यूक्रेन का साथ ले रहे हैं। तो पहले की जो खबरें थीं और अब की खबरों में क्या जुड़ाव है और क्या अंतर?
पिछले चुनाव के बाद डेमोक्रेट्स ने उनके ऊपर एलिगेशन लगाया था, जो आरोप लगाया था कि उन्होंने रशिया का सहयोग लिया चुनाव जीतने के लिए और रशिया का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस रहा, उसको लेकर बहुत बड़ी एक इंक्वायरी भी हुई जो अब चल ही रही है, कुछ कुछ लेवल्स तक अभी भी चल ही रही है। तो अभी तक कुछ कंक्लूसिव बने, कुछ साफ साफ नहीं पता चला कि हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ट्रंप के खिलाफ जो डेमोक्रेटिक पार्टी है उन्होंने इस तरह के एलिगेशंस लगाए हैं, आरोप लगाए हैं पहले भी, बट जैसा मैंने पहले कहा ये अभी तक इसमें कुछ भी साबित हुआ नहीं है। इस बार भी जो आरोप लगे हैं उसको लेकर ट्रंप ने कहा कि इसको पूरी तरीके से इनकार किया, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ तक उन्होंने कहा कि अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं जो फ़ोन का रिकॉर्डिंग है प्रेसिडेंट के साथ जो मैं बात कर रहा हूँ यूक्रेन के प्रेसिडेंट, वो मैं पब्लिक कर दूंगा, अगर आपको अगर आपको लगता है कि ऐसा कुछ है तो। तो ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ तक भी आरोप है कि प्रेशर के लिए उन्होंने जो यूक्रेन को एड देता है अमेरिका, 400 मिलियन डॉलर का एड है, वो उन्होंने रोक के रखा ताकि यूक्रेन का प्रेसिडेंट जो है इंक्वायरी शुरू करे वहाँ पे। लेकिन ये सारे एलिगेशंस ही हैं, अभी सारे आरोप हैं, आरोप अभी तक साबित हुए नहीं।
मतलब सुगबुगाहट है आरोपों की।
हाँ, आप कह सकते
तो ये जो Impeachment की प्रक्रिया होती है, क्या कहते हैं कि अमेरिका में, ये प्रक्रिया पूरी क्या है? आपको क्या लगता है कि Impeachment की प्रक्रिया अभी भी देखते हैं कि अखबारों की खबर है कि अभी तक कोई भी राष्ट्रपति Impeachment की प्रक्रिया इतनी कठिन है कि बर्खास्त नहीं हुआ है। दो लोगों पर शुरुआत की गई थी, तो अगर आप इसे संक्षिप्त में बता पाएं।
हैं। यूएस में जो महाभियोग की प्रक्रिया है उसको आप ऐसे समझिए कि तभी वो है तो संविधान में है, पर वो तभी सफल हो सकती है जब दोनों ही सदनों में जब जिस पार्टी ने वो शुरू किया है प्रक्रिया उसका दो तिहाई बहुमत हो। तो अब अभी का स्थिति क्या है? हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में डेमोक्रेटिक पार्टी का बहुमत है, 235 के आसपास उनके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, और रिपब्लिकन पार्टी का 190 के आसपास रिप्रेजेंटेटिव है। तो उसमें तो एक एक बात है। दूसरा, सीनेट में बिल्कुल ही उल्टा है मामला, वहाँ पे रिपब्लिकन पार्टी का सीट ज़्यादा है, मेजॉरिटी से ज़्यादा है, और डेमोक्रेटिक पार्टी का मेजॉरिटी से कम है। तो 45 सीट है उनका और फिर तिरपन सीट है रिपब्लिकन्स का। तो प्रक्रिया क्या है, ऐसा देखिए कि जब इंक्वायरी हो जाएगी तो उस इंक्वायरी के बाद ये एक एक प्रस्तावना हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में रखा जाएगा जिस पे वोट होगा। अगर वो मेजॉरिटी वोट से, सिंपल मेजॉरिटी जो सामान्य बहुमत है उससे पास हो जाता है रेजोल्यूशन, हाँ, जो कि हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा क्योंकि रिपब्लिकन पार्टी का बहुमत है, सॉरी डेमोक्रेटिक पार्टी का बहुमत है।
यानी कि पचास फीसदी से अधिक।
तो एक बार वहाँ से पास होगा तो यह सीनेट में जाएगा मामला। सीनेट में ही सब कुछ तय होना है। सीनेट में क्या होता है कि जो सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है यूएस का, वो प्रिसाइडिंग जज हो जाता है, और सीनेट जो हो जाता है वो एक तरीके से ज्यूरी की तरह बैठता है। और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के जो डेलीगेट्स हैं होंगे वो एक तरीके से आप कहिए कि आर प्रोसिक्यूटर है वहाँ पे, वो वकील है जो आर्ग्यू कर रहा है कि हमने इनके ऊपर महाभियोग होना चाहिए। अगर सारे बहस के बाद वोटिंग में दो दो तिहाई बहुमत से वोट पास हो जाता है तभी राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। आज तक अमेरिका के इतिहास में सिर्फ तीन राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग का मामला चला है, एक अठारह सौ अड़सठ में, एक उन्नीस सौ अंठानवे में और बीच में एक बार उन्नीस सौ चौहत्तर में। सिर्फ इसमें से निक्सन ने जो चौहत्तर में उनके खिलाफ जो आरोप लगा वो उन्होंने रिज़ाइन किया, जबकि प्रक्रिया शुरू हुई थी अभी, पूरी नहीं हुई थी। तो वही एक राष्ट्रपति हैं जो महाभियोग के कारण हटे हैं। क्लिंटन के खिलाफ जो मामला था वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में तो पास हुआ पर सीनेट में पास नहीं हुआ। सेम जो एंड्रू जॉनसन के खिलाफ हुआ था अठारह सौ अड़सठ में, उसमें भी वही मामला हुआ था। तो अभी तक कोई भी राष्ट्रपति अमेरिका में इतना कॉम्प्लेक्स है कि अभी तक कोई भी राष्ट्रपति इसके कारण से हटाया नहीं गया है। खुद से उन्होंने रिज़ाइन कर दिया जैसे निक्सन ने, तो वो हुआ, बस यही हुआ है।
तो आपको क्या लगता है जिस तरह का महाभियोग की प्रक्रिया के लिए कैंपेन चलाया जा रहा है, जो कि Bill Clinton के खिलाफ चलाया गया था, जो डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार थे, तो उसका फ़ायदा डेमोक्रेट को होने रिपब्लिकन को नहीं हुआ था, तो ये कैसे काम करता है, इसकी राजनीति, घरेलू राजनीति पर कैसे प्रभाव पड़ता है?
इसको आप साधारण तौर पे समझ सकते हैं कि जब भी चुनाव होता है तो आम तौर पे जो वोटर्स होते हैं वो इसको खास करके महाभियोग की प्रक्रिया को, महाभियोग महाभियोग के आरोप को, जैसा आरोप है इसमें कि उन्होंने देश देश में चुनाव में बाहरी देशों का साथ साथ लिया है, तो इस तरह के आरोपों को जो आम जनता है, जो वोटर है, वो ज़्यादातर तौर पे राजनीतिक तौर पे देखता है कि ये एक राजनीतिक कदम है राष्ट्रपति के खिलाफ। खास करके जो वोटर हैं उनके उनके अंदर ये बात आ जाती है कि ये हमारे राष्ट्रपति के खिलाफ एक षड्यंत्र है, एक तरह का कॉन्स्पिरेसी है, जो कि एक तरह की राजनीति है, आमतौर पे जो भाषा इस्तेमाल होती है, एक राजनीति है जो हमारे राष्ट्रपति के खिलाफ की जा रही है।
उनके पक्ष के। हम्म, बिल्कुल।
तो उससे क्या होता है कि जो उनके समर्थक हैं, उनके वो आपस में उनमें कंसोलिडेशन हो जाता है, वो ज़्यादा स्ट्रांगली अपने राष्ट्रपति के पक्ष में खड़े हो जाते हैं।
समर्थन करते हैं।
और एक ये होता है। दूसरा, चूँकि ये पूरी प्रक्रिया इतनी लंबी प्रक्रिया है और आमतौर पे ये प्रक्रिया कभी मैंने जिसको कहते हैं लॉजिकल कंक्लूजन कि वाकई में सीनेट ने पास कर दिया और उनको रिजाइन होता नहीं है, तो इसको लेकर बहुत बड़े पैमाने पे कैंपेन हो जाता है पूरे देश में। और उस कैंपेन का असर जो होता है वो चुनाव जो वोटर होते हैं उनके ऊपर होता है। और आमतौर पे इसी कारण से एक तरीके से कहिए कि नेगेटिव पब्लिसिटी भी हुई तो एक पब्लिसिटी हुई, उसके कारण से आमतौर पे जनता उसको उन्हीं के पक्ष में ज़्यादातर वोट गया है अभी तक जो मामला हुआ है। एक चीज़। दूसरी चीज़ आप देखेंगे कि खास करके अमेरिका के संदर्भ में ट्रंप को लेकर आमतौर पे जो डेमोक्रेट्स ने जो कैंपेन किया वो किस लिए इस तरह का कैंपेन किया कि ट्रंप के पास दिमाग नहीं है, ट्रंप जो है कुछ भी बोलता है, ट्रंप सीरियस नहीं है चीज़ों को लेकर। और इसको यहाँ से फिर वो ट्रंप जो है अति राष्ट्रवादी है। ट्रंप जो है वर्क वर्किंग अमेरिका की अर्थव्यवस्था को गलत तरीके से प्रभावित कर रहा है। लेकिन ये भूल जाते हैं कि ये जब सारे आप जो आरोप लगा रहे हैं वो इससे भी रिलेटेड होता है कि जो वोटर्स है जिन्होंने उनको वोट दिया है वो इसको अपने खिलाफ मान लेते हैं कि हमने ट्रंप को वोट दिया और ट्रंप अगर ऐसा है तो इसका मतलब हमारे अंदर कुछ गलतियाँ हैं और आप हमारी गलतियाँ निकाल रहे हैं। तो वोटर्स के अंदर उनकी भावनाएँ भी एक तरीके से दृढ़ हो जाती हैं विपक्ष के खिलाफ। और ये एक कारण है। तीसरा, खास करके मैंने रिपब्लिकन पार्टी के संदर्भ में कहना चाहिए, ट्रंप जब से चुनाव जीत कर आए हैं उन्होंने और तो कुछ नहीं, बाकी जगहों बाकी चीज़ों के ऊपर हम बहस कर सकते हैं, पर रिपब्लिकन पार्टी के अंदर एक छत्र अपना प्रभुत्व कायम किया है।
राज।
रिपब्लिकन पार्टी बहुत पहले की तरह नहीं है कि बटी हुई है, इधर उधर लोग अलग अलग कंटेंडर्स हैं रिपब्लिकन पार्टी के भीतर ही। अभी रिपब्लिकन पार्टी एक बहुत ही कंसोलिडेटेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग यूनाइटेड फ्रंट के तौर पे ट्रंप के पीछे खड़ी है और इसलिए मेरे हिसाब से इस इस बार के भी इस कैंपेन का, इस महाभियोग की प्रक्रिया का फ़ायदा जो चांसेस हैं वो ट्रंप को होने के हैं। अब अगर आप देखें आज ही का न्यूज़ है कि पंद्रह मिनट के अंदर अंदर कि उनके खिलाफ इंक्वायरी शुरू होगी। ट्रंप के चुनावी कैंपेन को ढाई मिलियन मिलियन डॉलर का कैंपेन फंड जमा हुआ सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर अंदर। इससे पता चलता है कि इस जो उनके वोटर्स हैं या उनके जो समर्थक हैं इसको वो बहुत ही सीरियसली ले रहे हैं और इसको वो चुनावी मुद्दा बनाने के प्रयास में रहेंगे।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। इस मुद्दे पर हम आगे भी बातचीत करते रहेंगे। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।